Hello traders, welcome to our YouTube channel. तो आज की इस वीडियो में आप देखोगे swing trading के बारे में हम डीपली डिस्कस करेंगे। यहाँ पर swing trading के मल्टीपल टॉपिक्स को हम आज डिस्कस करने वाले हैं। साथ ही साथ आपको एक स्ट्रेटजी भी दे दूंगा कि किस तरीके से आप swing trading में ट्रेडिंग एग्जीक्यूट कर सकते हो। ठीक है, पहले कुछ क्वेश्चंस हैं जो आप लोगों के रहते हैं मेनली, और एक बिगिनर ट्रेडर या फिर मीडिएट लेवल का जो ट्रेडर है जो swing trading सीखना चाहता है या करना चाहता है, जो ऑलरेडी कर रहा है बट लॉस में है वो सीखना चाहता है, उन सभी लोगों के कुछ क्वेश्चंस होते हैं, उनको मैं कवर अप कर देता हूँ। ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, एक बार हम इनको कवर कर लेंगे, उसके बाद हम डिस्कस करेंगे स्ट्रेटजी क्या होती है। तो पहला पॉइंट हमारा जो रहेगा, जो हम डिस्कस करने वाले हैं, वो रहेगा what is swing trading. ठीक है, उसके बाद जो सेकंड क्वेश्चन जो लोगों का आता है वो आता है कि swing trading कितने दिनों के लिए करनी चाहिए, how many days. ठीक है, कितने दिनों के लिए swing trading करनी चाहिए। तीसरा जो क्वेश्चन रहता है, मेजरली लोग, अगर आप यूट्यूब पर एक्टिव हो, अगर आप हमारी वीडियो को देख रहे हो तो प्रोबेबिलिटी बहुत हाई है कि आप यूट्यूब पर ही देख रहे होगे। तो अगर आप यूट्यूब पर देख रहे हो तो आप देखोगे मल्टीपल ऑफ यूट्यूब चैनल्स जो फाइनेंस क्रिएटर्स हैं, जो फाइनेंस के चैनल्स हैं, जो share market की वीडियोस अपलोड कर, देखोगे कि उनमें मेजरली जो आप देख रहे हो वो ऑप्शंस ट्रेडिंग की तरफ झुकाव रख रहे हैं। जबकि ये बात आप भी जानते हो, ये बात एनएसई का डेटा देख लो, किसी ब्रोकर का डेटा देख लो, ज़ेरोधा का डेटा उठाकर देख लो, हर कोई यही कहता हुआ नजर आएगा कि आपको 90 टू 99% लोग यहाँ लॉस कर रहे हैं, सिर्फ एक या दस परसेंट, एक से दस परसेंट के बीच में ही लोग कमा रहे हैं। उसके बावजूद ये लोग वीडियोस बना रहे हैं, आप लोग ऑप्शंस ट्रेडिंग कर रहे हो और लॉस में जा रहे हो। अब फिर भी आपको जाना है तो आप जाइए, मैं सिर्फ समझा सकता हूं और मैं कुछ नहीं कर सकता। जब आप लोगों को डेटा नहीं दिख रहा तो आप लोगों को मेरी बातें क्या ही समझ में आएंगी, बट ठीक है। इंट्राडे ट्रेडिंग या swing trading, जो लोग देखिए हमारी वीडियोस को काफी लोग सीरियसली देखते हैं, वो लोग पैसे कमाते हैं मार्केट से। लास्ट वीडियो मैंने एक swing trading के ऊपर बनाई थी, उसमें भी काफी लोगों का रेस्पॉन्स आया, कुछ क्वेरीज आई लोगों की, वो मैं इस वीडियो में कवर अप कर लूंगा। इसी तरीके से अगर आप मेरी वीडियोस को देख रहे हो, पूरी वीडियो को देखो, ध्यान से समझो, बैक टेस्टिंग करो, कोई भी क्वेश्चन आता है एक जाके मैसेज छोड़ दो, सीधा इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में मैसेज छोड़ दो, अगली वीडियो में मैं कवर अप कर लूंगा। पहले तो मैं आपका रिप्लाई दे दूंगा वहीं पर, और अगर रिप्लाई में अगर मान लो कवर अप वो चीज नहीं हो पाती, कोई बड़ी चीज आपने पूछ ली, तो मैं वीडियो बना के कवर अप कर लूंगा, आपको आपका आंसर मिल जाएगा। ओके, तो इंट्राडे या swing trading, इंट्राडे में भी कई सारी चीजें होती है, सिर्फ ऑप्शंस नहीं होता। आप equity में ट्रेड कर सकते हो, आप फ्यूचर्स में कर सकते हो, तीसरा ये ऑप्शंस है ही आपके पास। ठीक है, तो मल्टीपल ऑफ, अ, यहाँ भी चीजें होती हैं जहां आप ट्रेडिंग कर सकते हो। बाकी swing trading, इन दोनों में क्या डिफरेंस। चौथा पॉइंट कि swing trading की वो क्या गलतियां हैं, swing trading मिस्टेक्स, क्या वो गलतियां हैं जो लोग परफॉर्म करते हैं। इसके बाद हम अपनी स्ट्रेटजी पर चलेंगे, swing trading strategy. ठीक है, तो ये पांच टॉपिक आज हम डिस्कस करने वाले हैं। ठीक है, swing trading क्या है सबसे पहला पॉइंट रहेगा, फिर कितने दिनों के लिए करनी चाहिए, फिर तीसरा हमारा रहेगा इंट्राडे वर्सेस स्विंग अगर हम करें तो कौन सा बेटर रहेगा इनमें। चौथा हम देखेंगे swing trading की मिस्टेक्स क्या क्या होती हैं, क्या क्या हम गलतियां कर सकते हैं। पांचवें में स्ट्रेटजी देखेंगे। अब चाहूं तो मैं आपको पांचवा पॉइंट पहले बता सकता हूं, बट होगा क्या, आप में से ज्यादातर लोग इस पांचवें पॉइंट को सुनेंगे, स्ट्रेटजी सुनेंगे और स्ट्रेटजी सुन के चले जाएंगे। मैं नहीं चाहता आपका लॉस हो, मैं बिल्कुल भी नहीं चाहता आपका लॉस हो, बिकॉज आप मेरी वीडियो को देख। देखिए, अगर आप मेरे चैनल पर जाएंगे तो आपको एक चीज पता लगेगी कि मैं जब भी किसी एक स्ट्रेटजी को या किसी भी कंटेंट को डिलीवर करता हूं तो मैं उसकी कोशिश करता हूं कि सारी जितनी हो सकती है पूरी नॉलेज दे सकूं, बिकॉज अधूरा ज्ञान, आपने सुना होगा कि अधूरा ज्ञान हानिकारक होता है, ये कहावत बोली जाती है। अगर आपको सीखना है ना, जैसे आप swing trading सीखने आए हो तो इन सभी पॉइंट्स को सीख के जाओ। अगर आपको सिर्फ स्ट्रेटजी सीखनी है मत देखो वीडियो, छोड़ दो, बिकॉज सिर्फ स्ट्रेटजी सीखोगे तो आप गलतियां भी करोगे, आपको ये भी नहीं पता होगा कितने दिन के लिए करना है, क्या होती है swing trading, आपको बेनिफिट्स नहीं पता लगेंगे, इसके मिस्टेक्स क्या क्या कर सकते हो नहीं पता लगेगा, लॉस कर बैठोगे। नए ट्रेडर्स लॉस इसीलिए करते हैं। चलो अब शुरू करते हैं, ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करेंगे बिकॉज आप लोगों का टाइम भी बहुत क्रूशियल है। तो इसीलिए सबसे पहले हम देखते हैं swing trading क्या होती है। तो देखो, swing trading पता है क्या होती है? swing trading में आप स्विंग्स को कैप्चर करते हो। देखो, जैसे एग्जांपल में अगर आपको दिखाऊं तो यहाँ पे देखो आप एक अप ट्रेंड बना हुआ है, ये देख रहे हो, यहां से एक अप ट्रेंड चालू हुआ यहां तक, जो अभी एक अप ट्रेंड में मूव कर रहा है मार्केट। तो इसमें हमें क्या करना होता है, ये स्विंग्स कैप्चर करने होते हैं। जैसे कि ये वाला स्विंग हुआ, कौन सा, ये वाला, समझे, इससे पहले पहले ये वाला, ये स्विंग कैप्चर करना हो गया, या फिर आपने ये वाला स्विंग कैप्चर कर लिया, ये वाला, या फिर आपने ये रेड कैंडल बनी इसके बाद ये वाला स्विंग कैप्चर कर लिया, ये वाला। इसको हम बोलते हैं स्विंग्स। मतलब मार्केट कभी भी स्ट्रेट इस तरीके से मूव नहीं करता। मार्केट कैसे मूव करता है? ऐसे, ऊपर जाएगा फिर नीचे आएगा, फिर ऊपर जाएगा फिर नीचे आएगा, फिर ऊपर जाएगा, इस तरीके से मार्केट मूव करता है। ठीक है, तो हमको क्या करना होता है, अगर हम अप ट्रेंड में ट्रेडिंग कर रहे हैं तो हमको ये वाले मूव्स कैप्चर करने होंगे। कौन से वाले? ये वाले हो गए और ये वाले हो गए, इस तरीके से। और अगर हम डाउन ट्रेंड में ट्रेडिंग कर रहे हैं तो हम कौन से मूव कैप्चर करेंगे? एक डाउन ट्रेंड यहां ले लो, जैसे ये डाउन ट्रेंड है तो इसमें हम क्या करेंगे, ये वाला मूव कैप्चर करेंगे। जैसे यहां तक ये हो गया, वैसे तो नीचे तक ही गया है पूरा ही, एक प्रॉपर डाउन ट्रेंड यहाँ पे बना नहीं है, और पीछे देखता हूँ कोई बना हो तो। हाँ देखो जैसे ये बना हुआ है, तो आप इसमें देखो, इसमें समझ में आएगा आपको। जैसे आपने क्या किया, यहाँ से यहाँ तक का मूव कैप्चर करना हुआ, या फिर यहाँ से यहाँ तक का मूव कैप्चर करना हुआ, इसको हम बोलते हैं स्विंग्स। मार्केट में ये होते हैं स्विंग, जैसे ये गया ऊपर गया फिर नीचे फिर ऊपर फिर, लेकिन आपको दिख रहा है कि अप ट्रेंड बनना है, तो ये एक स्विंग बनाते हुए अप ट्रेंड में मूव कर रहा है। ये स्विंग होते हैं, देखो ये ऊपर गया फिर रिट्रेसमेंट, ऊपर गया रिट्रेसमेंट, ऊपर गया रिट्रेसमेंट, इनको स्विंग्स कहते हैं। तो ये हो गया आपका स्विंग। अब जब इन स्विंग से आप प्रॉफिट निकालते हो, जैसे इस स्विंग से आपने एक प्रॉफिट निकाली, इनको हम बोलते हैं swing trading. ठीक है, जब आप स्विंग से प्रॉफिट निकालते हो तो उसी को हम, और जब स्विंग्स को ट्रेड करने लगते हो तो वही हम swing trading कहते हैं। अब इन स्विंग में अगर आप लॉस भी करते हो तब भी वो swing trading का ही पार्ट होगा। मैं एक एग्जांपल से बता रहा हूं आपको कि जब आप स्विंग्स को ट्रेड करते हो तब उनको कहते हैं swing trading. अब सेकंड क्वेश्चन है, हाउ मेनी डेज के कितने दिन के लिए swing trading करनी चाहिए। तो ये दो वीक से लेकर के दो या तीन मंथ तक हम कर सकते हैं swing trading, ठीक है। और भी लंबी जा सकते हो, लेकिन हम इतने बीच में अपना प्रॉफिट मार्जिन निकालने की कोशिश करते हैं और हम निकाल लेते हैं। तीसरा पॉइंट हमारा आ गया इंट्राडे वर्सेस swing trading. ये एक बहुत बड़ा टॉपिक है। तो देखिए, पहला इंट्राडे ट्रेडिंग का जो एडवांटेज है वो ये है कि ओवरनाइट रिस्क नहीं होता है, बट swing trading में ओवरनाइट रिस्क होता है। बंदा तो पहले कंफ्यूज ही हो जाता है कि हम इंट्राडे ट्रेडिंग में कौन सी ट्रेडिंग करें। तीसरा, इंट्राडे ट्रेडिंग में रिस्क होता है ओवर ट्रेडिंग का, लेकिन swing trading में कोई भी ओवर ट्रेडिंग का रिस्क नहीं है। इंट्राडे ट्रेडिंग में भाई बैठे रहते हैं लोग, अगर मार्केट के सामने आप बैठे रहोगे कंटिन्यूअसली तो कुछ ना कुछ तो आप करोगे, मार्केट आपको बुला लेगा, चाहे लॉस हो चाहे प्रॉफिट हो। देखो लॉस होगा तो आपके मन में आएगा कि भाई रिकवरी कर लेते हैं, चल दोगे ट्रेड लेने, ओवर ट्रेडिंग करोगे वहां पर। और अगर आपको प्रॉफिट हो गया तो आपके अंदर लालच आएगा कि भाई मैंने तो पैसे निकाल लिया, आज मैं दोबारा फिर निकाल लूंगा, यही होता है, ठीक है। चौथा पॉइंट क्या है, मनी मेकिंग swing trading के अंदर थोड़ी स्लो होती है, बट इंट्राडे ट्रेडिंग में फास्ट होती है। वहां आप जल्दी ज्यादा पैसे बना सकते हो, यहाँ थोड़ा सा कम होता है। बट यहाँ ये देखो, सबसे बड़ा बेनिफिट swing trading का ये है कि आप कम टाइम दे रहे हो, इंट्राडे में आपको बैठना पड़ रहा है पूरे दिन, यहाँ नहीं बैठ रहे, यहाँ कम टाइम दे रहे हो, इसलिए थोड़ा सा पैसा कम बनना है इंट्राडे के मुकाबले। चौथा जो सबसे बड़ा पॉइंट यही है कि ये सूटेबल होता है बिगिनर्स के लिए, swing trading बेस्ट है। इंट्राडे ट्रेडिंग थोड़ा सा रिस्की साइड भी हो जाता है। दूसरा, इसमें थोड़ा सा आपको मेहनत करनी पड़ेगी, तब जाके आप कुछ यहाँ पर उखाड़ पाओगे swing trading के अंदर। तो ये पांच पॉइंट्स थे जो मुझे कवर अप करने थे। अब जो हमारा फोर्थ पॉइंट है स्विंग ट्रेडिंग मिस्टेक्स, उसके बारे में मैं आपको बताता हूं। तो इसमें सबसे बड़ा पॉइंट क्या होता है, लोग रिस्क मैनेजमेंट को फॉलो नहीं करते हैं। रिस्क मैनेजमेंट को आपको फॉलो करना पड़ेगा। उसका सबसे बड़ा रूल बताता हूं। आप जब भी कभी ट्रेड कर रहे हो ना, आप अपना स्टॉप लॉस लगाओ, टारगेट लगाओ। आपका लॉस जितना होने वाला है वो ऑलरेडी सेट होना चाहिए। अगर आप कोई भी ट्रेड ले रहे हो, चाहे वो इंट्राडे में हो चाहे स्विंग में हो, अभी हम स्विंग की बात कर रहे हैं तो स्विंग समझते हैं। swing trading जब भी आप लोगे, आपको आपका लॉस फिक्स रखना है। आपको लगा लेना है कि भाई मैं इतना लॉस ही झेलूंगा, इससे ज्यादा नहीं। आप स्टॉप लॉस तैयार रखिए अपना। टारगेट में आप थोड़ा बहुत उलट फेर कर सकते हो, नियर अबाउट आप 1.5 से लेकर के 2 जैसे ही टारगेट आपको मिल जाता है, फिर उसका एक तरीका होता है। जैसे कि आपने क्या किया, यहां पर बाइंग परफॉर्म की, आपका नियर अबाउट यहां कहीं स्टॉप लॉस हुआ और आपने देखा एक स्विंग चला। अब यहां तक आपका एक स्विंग चला, आपने देखा यहां से मार्केट रिवर्स आ रहा है, मतलब एक छोटी सी रिट्रेसमेंट हो सकती है अगर आपने पहले ही एनालाइज कर लिया कि ये अप ट्रेंड है। अगर आप एनालिसिस कर चुके कि अप ट्रेंड है तो छोटी सी रिट्रेसमेंट तो आएगी, बिकॉज मैंने पहले बताया मार्केट ऐसे स्ट्रेट फॉरवर्ड मूव नहीं करता है, स्विंग्स में मूव करता है। तो आप क्या करो, अगर आपको फिर भी रिस्क लग रहा है और आपका एक अच्छा खासा मूवमेंट हो चुका है, जैसे यहाँ पर ढाई परसेंट से ऊपर बढ़ गया मार्केट, 2.87 है और रिटर्न आपको मिल गया one is to two point two seven का, ठीक है। तो आपने जब यहाँ देख लिया कि 2% से ऊपर हो चुका है, तो आप क्या करो, 50% अमाउंट या विड्रॉ कर लो swing trading में।
फिफ्टी परसेंट, और फिफ्टी परसेंट चलने दो। अब क्या हुआ, फिफ्टी परसेंट विड्रॉ करने से आप वन इज टू टू, मतलब कितना हो गया, one is to two point two seven, मतलब आप दो गुना पैसे ऑलरेडी कमा चुके हो फिफ्टी परसेंट, समझे? तो वो निकल गया। अब आप फिफ्टी परसेंट में मान लो अगर ये नीचे भी आ गया तो आपका लॉस नहीं होगा, आपका लॉस नहीं होगा बिकॉज आप ऑलरेडी पैसे निकाल चुके हो प्रॉफिट में, समझे? तो आपका लॉस नहीं होगा। और यहाँ कॉस्ट टू कॉस्ट आके काट दो, वैसे यहाँ आएगा नहीं, अगर आप अप ट्रेंड देख रहे हो तो बहुत रेयर चांसेस, जैसे कोई बड़ी बिग न्यूज आ गई, कुछ हो गया इंडिया के अंदर, कुछ बड़ा हो गया, या फिर ऐसा कोई बड़ा इवेंट है, तब जाके इतने बड़े बड़े मूव्स आते हैं। अदरवाइज अगर कोई अप ट्रेंड में चल रहा है मार्केट तो इतने जल्दी डाउन ट्रेंड में नहीं आता है, जब तक कोई बड़ी न्यूज उसमें ना आ जाए, ठीक है। तो इस तरीके से आप देख सकते हो। बाकी टारगेट कैसे सेट करना है उसके ऊपर पिछली वीडियो में एक तरीका बताया था, चलो इस वीडियो में भी कवर अप कर दूंगा, अभी स्ट्रेटजी बताऊंगा। अब चलते हैं swing trading strategy के ऊपर। तो सबसे पहले तो हम रिमूव ड्राइंग्स करेंगे। तो पिछली वीडियो मैंने एक swing trading के ऊपर बनाई थी, उसमें मैंने आपको एक trading strategy बताई थी। स्ट्रेटजी को मैं आपको रिकैप कराता हूं, और बाकी अगर अच्छे से आपको पूरी स्ट्रेटजी समझनी है तो आप उस वीडियो को देख लेना। ये रहा स्क्रीनशॉट जो आपको स्क्रीन पर अभी दिख रहा है, और मैं उस वीडियो की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा। और मैं ये भी बता दूं, जो ये वीडियो रिलीज होने वाली है, जो मैं आज बना रहा हूँ, इसी के जस्ट पहली वाली वीडियो है, तो आप वहां से भी जाके देख सकते हो। मैंने आपको सभी चीजें बता दी। तो उसमें मैंने आपको बताया था कि तीन इंडिकेटर का हम यूज करते हैं। पहला वॉल्यूम इंडिकेटर होता है, तो ये सिंगल टाइम क्लिक करोगे लग जाएगा, दो बार लग गया, चलो उसको एक बार हटा लेंगे क्योंकि एक ही बार हमको चाहिए। दूसरा इंडिकेटर हमारा होता है, यहीं पे मिल गया, एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज, इसको हम लगा लेंगे। तीसरा है आरएसआई डाइवर्जेंस इंडिकेटर। तो बहुत सिंपली आपको बता दूंगा मैं कैसे क्या करते हैं। तो इसमें हम क्या करते हैं, ईएमए लगाते हैं 50 मूविंग एवरेज का, 50, उसके सॉरी 950 हो गया तो 50। उसके बाद स्टाइल में जाएंगे, यहाँ हम कलर थोड़ा सा चेंज कर लेंगे, थोड़ी सी थिकनेस बढ़ा देंगे लाइन की, ओके करेंगे, और आरएसआई ठीक है। तो अब देखो स्ट्रेटजी क्या थी वो बताता हूँ आपको। स्ट्रेटजी ये थी कि देखो, स्ट्रेटजी ये थी कि जो ये लाइन है ना 50 ईएमए की, इसको मार्केट ऊपर की तरफ जैसे ही क्रॉस करता है हम यहाँ बाइंग परफॉर्म करते हैं, ठीक है। अब ऐसा नहीं कि क्रॉस किया बाइंग कर ली, इस पे मल्टीपल हम कंफर्मेशंस देखते हैं कि भाई सही ब्रेकआउट हुआ भी है कि नहीं इस लाइन का, इस ईएमए का, ठीक है। तो ये ग्रीन कैंडल ने ब्रेकआउट दिया। सबसे पहले हम चेक करेंगे इसका वॉल्यूम, ठीक है। पहला हमारा काम होगा कैंडल को देखना, कैंडल हेल्दी है या नहीं, हेल्दी कैंडल है। दूसरा इसका वॉल्यूम, तो वॉल्यूम आप देख सकते हो पिछली कैंडल से ठीक ठाक आया हुआ है, ज्यादा ही है मतलब बढ़ा हुआ, और नियर अबाउट पिछली कैंडल्स को हम देखेंगे तो नियर अबाउट सेम है, बिल्कुल सेम नहीं है लेकिन नियर अबाउट सेम है, ठीक है। पहला कंफर्मेशन। दूसरा कंफर्मेशन इसमें हमारा होता है कि देखो, हाँ सॉरी, देखो सबसे पहला कंफर्मेशन हुआ हेल्दी कैंडल ने ब्रेकआउट दिया, दूसरा ब्रेकआउट हो गया, तो ये पहले पॉइंट में ही आ गए दोनों पॉइंट, ब्रेकआउट हुआ इस 50 ईएमए का ऊपर की साइड, ठीक है। तीसरा कंफर्मेशन वॉल्यूम बढ़ा। चौथा कंफर्मेशन जो आरएसआई होता है ना हमारा, ये 50 की एक लाइन है, ये वाली जो ग्रे लाइन देख रहे हो, ये वाली ग्रे लाइन बीच में ही 50 की लाइन है, 50 की लाइन के ऊपर होना चाहिए। तो तीनों पॉइंट यहाँ पर सक्सेसफुली वर्क कर रहे हैं। तो हम क्या करेंगे, इस कैंडल का हाई मार्क करते हैं। सबसे पहले हाई ये है, क्लोजिंग ये है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, क्लोजिंग के ऊपर अपना ट्रेड एग्जीक्यूट करेंगे। यहाँ पे स्टॉप लॉस हम कैंडल के नीचे रेड कैंडल पे लगा सकते हैं, लेकिन ये बहुत नीचे हो रहा है तो इस कैंडल के थोड़ा सा नीचे लगाएंगे। अच्छा, अब बात आती है टारगेट सेट करने की। पिछली वीडियो में भी बहुत सारे लोगों ने टारगेट के ऊपर क्वेश्चन पूछा, जबकि मैंने क्लियरली उस वीडियो में बता दिया था आप लोगों को टारगेट कैसे सेट करते हैं। दोबारा सुनो, टारगेट सेट करने के लिए ईएमए जो 50 का लगाया था उसे जाके चेंज करेंगे 20 का। ध्यान से सुनना, टारगेट के ऊपर पिछली वीडियो में भी बताया था, बट आप लोगों का ध्यान I don't know कहाँ था, आप लोगों ने सुना नहीं I guess ध्यान से। चलो 20 ईएमए को जब मार्केट नीचे की तरफ क्रॉस कर दे, क्लोजिंग दे दे, जैसे यहाँ क्लोजिंग हुई ना, ये ग्रीन कैंडल ने ब्रेकआउट दिया, क्लोजिंग ली, तब जाके हमने ट्रेड लिया। इसी तरीके से रेड कैंडल जब इस लाइन के नीचे क्लोजिंग दे दे, वही सौदा आपका कट हो जाएगा, वो टारगेट है। पीछे का देखना ही नहीं है कि भाई कहाँ रेजिस्टेंस है, कहाँ सपोर्ट है, मेहनत ही नहीं करनी, बिल्कुल मेहनत फ्री कर दिया आपको, ठीक है। तो फिलहाल के लिए अभी जब तक कुछ नहीं मिला है हमको टारगेट, तब तक क्या हमको रिटर्न मिला है, साढ़े सात परसेंट का रिटर्न। ये पांच जून का ट्रेड हुआ, आज बारह जून है, आप लगा लो कितने दिन हुए, पांच और पांच दो, सात दिन हो गए। सात दिन के अंदर आपको साढ़े सात, मतलब एक दिन का एक परसेंट रिटर्न, सात दिन का सात परसेंट रिटर्न, और क्या चाहिए, सफिशिएंट दे रहा है। और अभी तो टारगेट नहीं मिला है, अब देखो टारगेट कहाँ मिलता है, यहाँ भी मिल सकता है तो छह सात परसेंट लेके निकल सकते हो, अदरवाइज और ऊपर भी जा सकता है, मार्केट का कोई भरोसा नहीं है, ठीक है। इसी तरीके से आप बैकएंड में देख सकते हो, ये थोड़ा सा पैची रहा है, एचसीएल टेक कुछ दिनों से बहुत ज्यादा लॉस में रहा है, तो बाकी और, और भी स्टॉक्स है मल्टीपल, वहां देख सकते हो। अच्छा, कभी भी ऐसे ट्रेड मत करना जहां इस तरीके से मार्केट पैची टाइप, मतलब देख रहे हो कितना कंसोलिडेट कर रहा है यहाँ पर, ये 50 ईएमए के आसपास ही घूम रहा है, ऐसे जगह कभी ट्रेड मत करना। जब आपको क्लियरली विजिबल हो, जैसे यहाँ देखो कितना क्लियर है, यहाँ देखो चिपक रहा था मार्केट एकदम से अलग जाने लगा, इस तरीके से जब क्लियर दिखे ना मार्केट तभी ट्रेड करना, ठीक है। पैची मार्केट में ट्रेड करने की कोई जरूरत नहीं है। बाकी यही वीडियो थी, बहुत सारे टॉपिक्स मैंने इसमें कवर किए swing trading के ऊपर। फिर भी कोई डाउट है तो आप वीडियो में बताना। अगर आपको swing trading में स्टॉक्स का सिलेक्शन कैसे करते हैं इसके ऊपर वीडियो चाहिए तो आप कमेंट में बता दो, इसके ऊपर भी वीडियो बना दूंगा किस तरीके से स्टॉक्स को सेलेक्ट किया जाता है, ठीक है। और भी बहुत बड़ा है, देखो swing trading बहुत बड़ा टॉपिक है, इसमें मल्टीपल ऑफ वीडियोस बनाऊंगा तब भी कम पड़ेंगी, बनाता रहूंगा, बाकी आपको मैं सिखाता रहूंगा। लेकिन आप लोग भी बताओ आपको किस चीज में वीडियोस चाहिए, swing trading में, इंट्राडे में, ऑप्शंस में, फ्यूचर्स में, या मार्केट की और केस स्टडीज चाहिए आपको, या क्या चाहिए वो आप कमेंट में मुझे बताओ, ठीक है। चलो इसी के साथ मिलता हूँ अगली किसी धमाकेदार वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।